हेलो फ्रेंज, वेलकम टू आगा चैनल, फुल न फन विद रादिकाद, आज मैं लेके आई हम एक गेम जो की दिवाली स्पेशल है, दिवाली पर गैंबलिंग करना शगुन माना जाता है, तो हम जो गेम लेके आए हैं, वह गैंबलिंग की जैसा ही है, तो मैं बताती हूँ कि यह मैंने कुछ coins ले रखे हैं, आपके पास जितने भी members हूँ, उनको आप जितने भी coins देना चाहते हैं, जितने भी रुपे distribute करना चाहते हैं, वो रुपे distribute करते हैं, जैसे मैं 10 लोगों के इसाब से खेल रही हैं, तो मैंने सब को 20-20 rupees distribute कर दिया है, यह आप group game में खेल सकत हैं, यह एक बड़ी gathering जो आप की होती है, कभी-कभी आप बड़ी कोई function करते हैं, तो बड़ी gathering में भी आप यह game खेल सकते हैं, तो यह मैंने 10 लोगों के 20-20 rupees distribute किया है, यह 4 हमारे जो horses हैं, यह मैंने गोटियां उसको represent करते हुए रखी हैं, आप हमें करना क्या है, जैसे ए एक मेंबर के पास 20 rupees है, तो वो किसी पे भी आपने 20 rupees या दोनों 20 एक ही जिगह पे भी लगा सकते हैं, जैसे मैंने एक लगाए हैं यह यलो horse पे और एक लगाए हैं ग्रीन horse पे, और यह जो होस्ट होगा, पार्टी होस्ट उसे लिखते जाना है, कि किसने पैसे किस पे लग आए हुए हैं, इसी तरीके से सब लोग अपना-पना कोईन अलग-अलग जगह पे लगा देंगे, और पार्टी होस्ट जो है, इस बात को नोट करते जाएंगे, कि किसने पैसा कहां पे लगा रखा है, तो मैं यह आपको दिखाने के लिए ऐसे लगा रही हूँ, बाकी यह डिपैंड करता है, कोई से भी फाइब कार्ड वो निकाल सकता है, हर पार्ट स्पेंग को ऐसे ही फाइब कार्ड सी लेने हैं, मैं आपको एक का करके बता रही हूँ, जैसे हमने यह फाइब कार्ड निकाले, जैसे मेरा आया पान, तो जो मेरा पान का यह है रैड, वो एक न यह आया है मेरा चड़ी तो यह एक नमबर पर आ गया जाएगा इसी तरीके से अब हम इने फिर से मिला देंगे और कार्ट को दुबारा से शफल करेंगे और दूसरा पार्ट से पेंट आएंगे और वो फिर से इसमें से 5 कार्ट निकाल लेंगे वाँ टो थ्री एक निकाल अब आया हमारा हुकुम का हुकुम की हमारी गोटी थी यलो तो यह एक कदम और आगे बड़ेगी फिर से हुकुम ओया मेरा फिर से एक गोटी आगे बढ़ेगी अगे लेगा अब यह आया हमारा पान और पान की गोटी थी हमारी red तो यह आगे बढ़ गई गया और फिर से आया हुकुम तो यह इस तरीके से आगे बढ़ेगा इसी तरीके से बनवाई वन सारे parts point आएंगे और इसी तरीके से 5 cards लेंगे और वो open करेंगे अपने cards को और जहां पर भी points रखें वो तो उनके हैं ही और बाकी सारे points भी yellow वाले को मिल जाएंगे यानि हुकुम वाले को मिल जाएंगे और बाकी लोगों को कुछ नहीं मिलेगा और सपोस कि येलो गोटी रह जाती है पीछे और red गोटी अगर हमारी 30 पर पहुंच जाती है और red थी हमारी पान वाला तो पान वाले जो भी members होंगे जिनोंने पान पर पैसे लगाई हुए होंगे वो सारा collection पान वाले लोगों ने जिन जिन लोगों ने पान पर पैसे लगा रखे हैं उनको सारा collection मिल जाएगा तो friends कैसा रगा आपको मेरा ये game अगर आपको मेरा ये game पसंद आया हो तो मेरे channel क लाइक शेयर और सब्सक्राइब बिलको न भूले बाई बाई